जै मानन्दा भगवती पिछले वीडियो में आपने मानन्दा देवी के जन्म की लोग गाथा सुनी आज हम सुनेंगे मानन्दा यानि गौरा के विवाह की लोग गाथा उमीद है आपने पिछला वीडियो देखा होगा अगर नहीं देखा है तो यहां लोग गाता सुनने से पहले वाँ वीडियो जरूर देखें और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करना नहीं भूलें रिसासु गाउं में नंदा के जन्म के बाद वर्ष बीटते गए और गौरा 12 साल की हो गई दिखने की सुन्दर और हर काम में निपुड थी नंदा पिछले जमाने में 12 साल की कन्या की शादी हो जाती थी पिछली कहानी में आपने सुना होगा कि गौरा ने जन्म के बाद ही बता दिया था कि उनका विवा कैलास में रहने वाले भगवान शंकर से होगा लेकिन नंदा के माता पिता पुरानी बात भूल गए और नंदा के लिए लड़का ढूंडने लगे कई लड़के देखे लेकिन उन्हें कोई पसंद नहीं आया रुद्र का भगवान शिव के रूप में कैलास में जन्म हो चुका था शिव 12 साल तक साधना करते रहे तो बाकी देवता डर गए कि अगर सभी शक्तियां शिव के पास चली गई तो हमें कोई नहीं पूछेगा सभी देवता नारद के पास गए नारद मुनी के पास उन्होंने नारद मुनी को कैलास भेजा कि वह किसी भी तरह से शिव की साधना तोड़ें नारद नारायन करते हुए पहुच गए कैलास नारद मुन की आवाज सुनकर शिव साधना से उठ जाते हैं वहाँ देखते हैं कि एक ब्रहामन उनके द्वार पर आया है वहाँ नारद को विख्षा देते हैं लेकिन नारद मुनी विख्षा लेने से इनकार कर देते हैं क्यों? नारत कहते हैं कि आपका अभी तक विवा नहीं हुआ है, आप अविवा ही थो, मैं आपसे विख्षा नहीं ले सकता श्रिव जी को गुसा आजाता है, एक तो मुनी ने यहां आकर उनकी साधना भंग की, उनका ध्यान भंग किया और अब हुआ, विख्षा लेने से भी इनकार कर रहा है और उनसे पहले विवा करने के लिए कह रहा है, नारद मुनी तो नारद मुनी थे, वे आखिर में भगवान शिप को मना देते हैं इसके साथ ही मुनी जी, नारद जी कहते हैं कि मैंने आपके लिए रिशासु गाउं में एक लड़की देख रखी है आप विवाहा की तैयारियां करो और मैं वहाँ जाकर उस लड़की के माता-पिता को संदेश देता हूँ अब नारद मुनी आनन फानन में पहुँच जाते हैं रिशासु गाउं वहाँ हेमंत और मैनामती उनका खूब आदर सतकार करते हैं लेकिन नारद जी वहाँ भी भिक्षा लेने से इनकार कर देते हैं क्यों? नारद जी कहते हैं जिस घर में 14 साल की कन्या कुवारी हो वहाँ से वह भिक्षा नहीं ले सकते हेमंत और मैनामती कहते हैं कि फिर आप ही कोई अच्छा लड़का बताओ जिससे वे अपनी बिटिया नंदा की शादी कर शकें नारद जी कहते हैं अरे लड़का तो बारात लेकर आने वाला होगा आप विवा की तैयारियां करो कैलास में रहने वाले शिव के साथ नंदा का विवा होगा आपकी बेटी उनके साथ बहुत सुखी और खुश रहेगी हेमन्त और मैनावती नारद मुनी पर विश्वास करके विवा की तैयारियों में जुड़ जाते हैं शिव जी कैलास से बारात लेकर चल देते हैं रास्ते में जो मिला वो अब बारात में सामिल हो गया आपने सुना भी होगा कहते हैं न कि कहां जा रहे हो कि शिव जी की बारात में जा रहे हैं शिव जी की बारात में हर तरह के मनुश्य और भूत पिशाच भी गए शिव जी जब बारात लेकर हेमंत के घर पहुंसते हैं तो मैनावती उनको देखकर रोने लग गई वहार रोने लग जाती हैं और नारद मुनी के पास जाकर बोलती है तुमने यही योगी ढूंडा था मेरी बेटी के लिए जिसने बाग की खाल पहन रखी है जिसके सारे बदन पर राख मली है और उपर से गले में साप भी लटक रहा है मैं इस योगी के साथ अपनी वेटी का बिवा नहीं करूंगी नारद जी मेनावती को समझाते हैं नारद जी कहते हैं कि शिवजी सीधा साधना से उठकर यहां इतनी दूर पहुँचे हैं जब वह दूले के वस्त्र पहनेंगे तो आपको जरूर पसंद आएंगे कुस देर में शिवजी पीले वस्त्र धाराण करते हैं चांद जैसा मुकट उनके सिर पर विराजवान होता है शिवजी का यहां रूप देखकर मैनावती ही नहीं पूरे गाउं के लोग प्रसंद हो जाते हैं इस तरह से शिवजी और नंदा का विवा हो जाता है कुछ दिन वाद जब नंदा की विदाई होती है तो पूरा गाउं उन्हें विदा करने के लिए आता है नंदा की डोली सजाई जाती है नंदा की डोली कई जगहों से होकर गुजरती है नंदा राजजात के अपने वीडियो में हमने नंदा की डोली किन किन अस्तानों से होकर गुजरती है उसके बारे में विस्तार से बताया है उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर दिख रहा होगा उसे क्लिक करें और राजजात के बारे में जाने बोलो जै माननदा भगवती